असलाम लेकुम मैं यूट्यूब फैमिली कैसे हैं आप सब उमीद करते हूं बिल्कुल ठीक हैं खुश है और मज़े में हैं तो आज मैं आपके साथ शेयर करना जा रहे हूं ग्रेन चिकन कड़ाई की रेसिपी उमीद करते हूं आपको पसंद आएगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिसमिल्ला रख्मान रहीम पैन लेंगे उसके अंदे हम औरल डालेंगे आल गरम हो चुका है अब हम इसके अंदर अनियन पेस्ट डालेंगे कुछ लोग डालते हैं कुछ नहीं डालते हैं अगर आप पसंद करने तो डालें अधर बेस सब्सक्रिप कर सकते हैं और आप इसको तब फ्राय करेंगे कि इसका कलर अधर लाइट कोल्डन हो जाएं तो जब तक प्यास फ्राय हो रहा साथ हम चिकन को मैरिनेट कर लेंगे तो यहां पर मैंने 1 kg चिकन लिये जिसके अंदर मैं हाफ कप हरी चटनी डालूंगी हरी चटनी मैंने हरी मिर्च, पोदीना और धिनिया से तियार की थी हाफ कप योगर्ट डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो चिकन बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है अब इसको तक कि हम 15-20 मिन के लिए मैरिनेट करके छोड़ देंगे ताक कि ये बहुत जूसी बने तो जब तक हम ये चिकन मैरिनेट किया था साथ में हमारे प्यास भी लाट गोल्डन हो चुका है अब इस पॉइंट पे हम इसकंदर जिंजर और कार्लिक का पेस्ट डालेंगे और अब इसको तर फ्राइट करेंगे कि इसका कलर थोड़ डार्क गोल्डन हो जाए तो यहां पर आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से गोल्डन हो चुका है अब इस पॉइंट पे हम इसकंदर मैरिनेटर चिकन डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे चिट क yap kiss बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है अब इस पॉइंट पे हम इसको तक्रिब लिए 10 मिंट के लिए लिट से कवर करके छोड़ देंगे दस मिंट के बाद लिट उठाएंगे अब इसके अंदर जीरा डालेंगे और इसको 2-3 मिंट के लिए बूलेंगे और अब हम इसके अंदर कोरियंडर पाउडर रचिली फ्लेक्स चिली पाउडर और गर्म साला पाउडर डालके इसको 5 मिंट के लिए बूलेंगे तो अब हम इसके अंदर कमाटर डालेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे योगर्ट डालेंगे और इसको 5 मिंट के लिट से गवर करके छोड़ देंगे तो 5 मिंट के बाद आप देख सकते हैं टमाटर बहुत अच्छे से गल चुके हैं अब इसके अंदर हम हाफ कप घरी चटनी डालेंगे और इसको तकरीबन 6-7 मिंट के लिए बहुत अच्छे से बून लेंगे सॉल्ट एड़ करेंगे, ब्रैक पेपर एड़ करेंगे अपने तेस्ट के अकॉर्डिनली अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको तो यहां देख सकते हैं कड़ाई बहुत अच्छे से बून चुकी है और अब हम इसके अंदर ग्रीन चिली डालेंगे, इसको मिक्स करेंगे उस साथ में हम इसके अंदर क्रीम डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे याद रहे इस स्टेश पर आपको फ्लेम बोर्ट स्लो कर देनी है अगर फ्लेम हाई होगी तो क्रीम भड़ जाएगी दो मिन तक इसको पकने दें और फ्लेम आफ कर दें तो हमारी मज़दार से कड़ाई त्यार है कुछ लोग इसके अंदर ग्रीन फूट कर रर के इस्तमाल करते हैं बट मैंने नहीं किया और अब देख सकते हैं ये लाइट सा कलर कितना खुबसूरत लग है ये कड़ाई खाने में बहुत लजीज होती है इसका फ्लेवर काफी यूनिक होता है और अब इस कड़ाई के फ्लेवर को इन्हेंस करने के लिए मैं इसके अंदर स्मोकी फ्लेवर दूँगी जिसके लिए मैंने कुईले को गैस फ्लेम पर छोड़ दिया गरम होने के लिए कोईल अच्छे से गरम हो चुका है अब इसके दिए कुछ टॉप साड़ के डालेंगे और फॉरन से इसको लिट से कवर कर देंगे तो तीन मिन तक हम लिट को उठा रेंगे आप इस टेप को लाजमिक करेगा ये स्मोकी फ्लेवर कड़ाई के टेस्ट को बहुत इन्हेंस कर देते है और बिवकल ऐसा फील करवाते है जैसे कानब बना ही कोईले पे हो बहुत रजीज होते है तो मज़दार से ग्रीन चिकन कड़ाई तियार है उमीद करते हैं आपको रेस्पी पसंद आएगी अगर पसंद आए तो मुझे फीडबेक देना मत बूलेगा मिलते हैं एक नई रेस्पी के साथ एक नई वीडियो में जब तक के लिए अजय करते हैं पस्पी आपको रेस्पी पसंद आएगी